तो लास्ट टाइम तुम लोगों ने देखा गाइस किस तरीके से एक ghost के बारे में हम लोगों को पता चला। और भाई हमारा कोई इंटेंशन नहीं था ghost वगैरह के बारे में पता लगाना। मैं सिंपली एक गाड़ी लेकर आया, वो गाड़ी चोरी हो गई रात रात में। मैं दूसरी गाड़ी लेकर आया, वो दूसरी वाली गाड़ी भी चोरी हो गई। इसलिए मैंने सोचा कि क्यों ना भाई एक सीसीटीवी इंस्टॉल कर दिया जाए घर के बाहर और देखा जाए कि ये चोरियाँ कर कौन रहा है। तो हम लोगों ने सिंपली यहाँ पर एक सीसीटीवी इंस्टॉल करवा दिया। और जब हम लोग तीसरी रात को ये गाड़ी लेकर आए, भाई कोई चोर नहीं आया, फिर हम लोग सो गए। और फिर अगले दिन सुबह चेक किया तो यहाँ पर काफ़ी सारा ब्लड पड़ा हुआ था। तो हम लोगों ने सोचा कि भाई ज़रा देखते हैं सीसीटीवी में क्या सीन हुआ है कल रात को। तब पता चलता है कि एक चोर आया तो था भाई चोरी करने के लिए, लेकिन उसके पीछे से एक अजीबो गरीब सा बंदा था जिसको अभी फ़िलहाल हम लोग ghost बोल रहे हैं। ghost जैसा ही था वो। अचानक से आया और उस बंदे को उसने मुक्का मारा और उसको खा गया। उसको गायब वायब नहीं किया उसने, वो डायरेक्टली खा गया। भाई क्या सीन है ये। फिर उसके बाद भाई हम लोग बहुत बुरी तरीके से डर गए और हम लोगों ने आजू बाजू पता करने की कोशिश की कि किसी और के साथ भी ये चीज़ हुई है क्या। तो हमारे दूर दो चार घर छोड़ के एक पड़ोसी है, उनके डॉगी को भी वो ghost खा गया। भाई ये ऐसा ghost है जो कि लोगों को सिर्फ और सिर्फ मार नहीं रहा, उनको खा जा रहा है। ऐसे ghost के बारे में लिटरली में फर्स्ट टाइम पता चला है। और जब से पता चला है भाई shinchan पिंचन और चॉप बहुत ही ज़्यादा डरे हुए हैं। क्यों भाई?
अरे यार मैं तो कहता हूँ यार हम लोग लॉस सैंटोस छोड़कर चले जाते हैं।
मैं भाई साहब हाँ यार कल भी मुझे नहीं लगता है यहाँ पर रहना सेफ है।
अरे हाँ यार चलो यार फटाफट से लॉस सैंटोस छोड़कर चलते हैं।
अबे लेकिन कहाँ जाएंगे भाई लॉस सैंटोस छोड़ के, पहले ये तो बताओ। हमारा घर यहीं पे है, सब कुछ यहीं पे है, कैसे ऐसे कैसे चले जाएं भाई?
अरे यार नॉर्थ यैंकटन चले जाते हैं या कैयो पेरिको चले जाते हैं, लेकिन कम से कम उस डार्क ghost से तो बचेंगे।
डार्क ghost? अब ये डार्क ghost क्या है भाई?
अरे यार उस वाले ghost का हम लोगों ने नाम रखा है dark ghost.
Dark ghost but क्यों?
अरे रात को आया था वो, अंधेरे में अटैक करता है इसलिए डार्क, और ghost तो वो है ही इसलिए डार्क ghost.
ओके भाई सही नामकरण कर दिया है लोगों ने तो ghost का, पता नहीं उसका असली नाम क्या होगा। फिलहाल तो हम लोग भी गए उसे डार्क ghost ही बोलेंगे। हाँ तो उस डार्क ghost से बचने के लिए भाई हम लोग नॉर्थ यैंकटन कैयो पेरिको नहीं जा सकते, क्योंकि वो हमारे लिए बिल्कुल एक नई जगह होगी और वहाँ पे फिट नहीं हो पाएंगे, और वैसे भी हमारा काम धंधा भी नहीं चलेगा वहाँ पे। मैं कल तू काम ही क्या करता है बे? ओए काम गाड़ियाँ इधर से उधर चुराना, फिर उन्हें बेचना, ये करना वो करना, भाई जितने भी काम है हम लोग सिर्फ और सिर्फ लॉस सैंटोस में ही सब ये कर पाते हैं। नॉर्थ यैंकटन इधर उधर गए, पता चला वहाँ गाड़ियाँ ही नहीं मिली, हमारा काम चौपट हो जाएगा भाई। बात तो यार कल कुछ नया काम ढूंढ लेंगे। अच्छा क्या क्या नया काम ढूंढ लेंगे जरा बता तू।
अरे यार कुछ तो कर लेंगे, लेकिन कम से कम जान तो बची रहेगी।
भाई हमारे सारे दोस्त यहीं पे है, सब कुछ तो यहीं है, पूरे लॉस सैंटोस को जब डर नहीं लग रहा है तो हमें क्यों लग रहा है भाई डर? हम लोग डट के उसका सामना करते हैं, दिक्कत किस बात की है?
अरे यही तो बात है यार, पूरा लॉस सैंटोस पड़ा हुआ है, उस डार्क ghost ने सिर्फ हमारे ऊपर ही अटैक क्यों किया?
अब ये तो वो डार्क ghost ही जाने, लेकिन जो भी हो गए उसके बारे में थोड़ा और जानकारी इकट्ठी करनी पड़ेगी भाई। यस, उसके बारे में इंफॉर्मेशन कलेक्ट करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है भाई। उस डार्क ghost का मतलब क्या सीन क्या है, मेरे को ये बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा है। बैक कर लिया, मेरी बात सुने, काम करते हैं हम लोग भाई, आज रात का इंतज़ार करते हैं, ठीक है। और तू आ, अपने संग एक पिस्टल वगैरह रखियो, पिस्टल और शॉटगन है मेरे पास, ठीक है। और जैसे ही भाई वो डार्क ghost अगर आज रात को आया तो हम लोग उससे जाके डायरेक्टली फेस टू फेस बात करेंगे और पूछेंगे कि वो कौन है। हम्म इंटरेस्टिंग आइडिया तो बढ़िया है चॉप, लेकिन डायरेक्टली ऐसे किसी ghost के आगे चले जाना कुछ खतरे वाली बात नहीं है भाई ये।
अरे खतरे वाली बात तो है यार, लेकिन फिर भी सामना तो करना पड़ेगा, पता तो करना पड़ेगा क्या हुआ क्या है, वो आखिर में वो है कौन, चाहता क्या है।
हाँ ये भी सही बात है भाई, आखिर में वो है कौन, वो चाहता क्या है और सिर्फ हमें और हमारे पड़ोसी पर ही अटैक क्यों किया उसने। मतलब हमारे ऊपर तो अटैक नहीं किया, लेकिन हमारे घर के ही आगे क्यों अटैक किया। अगर उसने किसी और जगह अटैक किया होता तो अभी तक ये न्यूज़ में बात फैल चुकी होती, पूरे लॉस सैंटोस में लोग इसी बारे में बात कर रहे होते, लेकिन कोई भी इसके बारे में बात नहीं कर रहा भाई। मतलब किसी और के संग ये चीज़ हुई नहीं है, सिर्फ हमारे घर के सामने हुई है और वो जो हमारे एक पड़ोसी है उसके डॉगी को वो खा गया ghost, बस यही दो जगह पर ये चीज़ें हुई हैं।
अरे तो एक काम करते हैं यार, ठीक है आज इंतजार करते हैं, कोई ना कोई चोर तो हमारी गाड़ी चुराने के लिए आएगा और उसी वक्त वो डार्क ghost भी आएगा।
हाँ, और उस वक्त हम लोग गाइस उस डार्क ghost से डायरेक्टली फेस टू फेस बात करेंगे। चलो इंतज़ार करते हैं रात का, देखते हैं क्या सीन होता है। मेरे पास पिस्टल और शॉटगन है मेरी, ये रही पिस्टल और शॉटगन, और तबाही मचा देंगे अगर मामला इधर उधर हुआ तो। वेट करते हैं गाइस रात का। फिलहाल तो अभी रात के साढ़े ग्यारह बज रहे हैं और इतने टाइम तो चोरी नहीं होती। चोरी होती है रात के बारह बजे से लेकर तीन चार बजे के बीच में, इसी टाइम पे चीज़ें होती हैं भाई। चलो थोड़ा और वेट करते हैं।
अरे कोई आया यार, सीसीटीवी में कोई आया।
आया कितने बज गए भाई? वो एक चालीस हो रहे हैं रात के। सीसीटीवी में लगता कोई आया, चेकआउट करते हैं गाइस सीसीटीवी। क्या है भाई, कहाँ कोई आया है?
अरे रुकना यार, देखना तुम। अरे वो देखो कोई तो आया है यार। अरे वो देखो छुप गया यार।
ओ हाँ बात तो सही कह रहे हैं गाइस ये shinchan पिंचन भाई ये छुप किससे रहा है? फिलहाल घर के अंदर चोरी का इरादा है क्या इसका? नहीं, घर में चेक कर रहा है कि आजू बाजू कोई है तो नहीं। ओके हर तरफ इसने चेक कर लिया गाइस, और I guess अभी जा रहा है उस गाड़ी को चुराने के लिए। ओके फिलहाल ये गाड़ी के अंदर बैठ गया यार।
अरे यार गाड़ी के अंदर बैठ गए तो चुरा लेगा आराम से। वो डार्क ghost कब आएगा?
पता नहीं, फिलहाल ये तो गाड़ी के अंदर बैठ गया, आराम से निकल लेगा यार। ये तो गाड़ी ले गया हमारी। डार्क ghost तो अभी तक आया ही नहीं। हेलो क्या सीन हुआ भाई? I have no idea. फिर बाहर निकल गया यार।
अरे ये चाहता क्या है यार?
गाड़ी चालू नहीं हो रही है क्या?
पता नहीं यार।
डार्क ghost भी नहीं आया अभी तक।
अरे यार एक सेकंड जरा पीछे देखो इसके। अरे यार वो देखो।
ओ तेरी डार्क ghost आ गया गाइस यहाँ पर। गया ये बंदा, ये बंदा लिटरली में गया भाई। यहाँ पर डार्क ghost ने इसे गिरा दिया है ज़मीन पर। अब ये फिर से इसे घसीटेगा और यहाँ पर ये बंदे को खा जाएगा। भाई खा गया यार उस बंदे को ये।
अरे यार चलो चलो इससे डायरेक्टली बात करने के लिए चलते हैं, इससे पहले कि ये गायब हो जाए।
चलो चलो भाई जाकर उस डार्क ghost को पकड़ते हैं।
अरे चलो यार चलो फटाफट से उसे पकड़ते हैं, जाना नहीं चाहिए आज हमारे हाथ से वो।
पता करते हैं भाई आखिर ये है कौन। मैं कल मेरे लिए रुक जा भाई, ज्यादा फालतू बोलेगा उसका पिछवाड़ा नोच डालूंगा मैं। बहुत ही बढ़िया चौप, ऐसी हिम्मत चाहिए। चलो भाई ओए डार्क ghost आबे सामने। कहाँ गया वो? अबे वो कहाँ गया?
अरे हाँ यार ये डार्क ghost का बच्चा कहाँ गया?
अबे अचानक से किधर चला गया भाई, छुप गया क्या? बैक कल कहाँ जा सकता है वो? पता नहीं भाई कहाँ चलेगा, घासों में छुप गया क्या ओए?
और ये क्या चीज़ है यार?
क्या चीज़ है क्या?
अरे ये अजीबो गरीब सी लाइट।
अबे हाँ बे ये क्या चीज़ है? तो अजीब लग रहा है भाई, उससे थोड़ा दूर ही रहो बे, कुछ भी हो सकता है। बैक कल क्या हो सकता है, फालतू सी कोई लाइट लग रही है अजीबो गरीब। हाँ अजीबो गरीब लाइट तो लग रही है, लेकिन अबे एक सेकंड, ये लाइट कहीं उसने तो नहीं बनाई?
अरे किसने यार?
अबे ये जो ये डार्क ghost था उसने, इसकी रोशनी देख रहे हो भाई तुम लोग? नॉर्मली ये मेरे घर की लाइट है, ठीक है, इसकी रोशनी देखो ज़रा सी है। फिर इस वाली लाइट की रोशनी देखो, यहाँ पर तीन चार लाइट है, उसकी भी रोशनी ज़रा सी है, उसकी भी रोशनी ज़रा सी है, फिर यहाँ वाली लाइट की रोशनी है। लेकिन ये जो अजीबो गरीब से यहाँ पर लाइट्स लगी हुई है, इसकी रोशनी देखो भाई कितनी ज़्यादा है सामने की तरफ से।
अरे ये है क्या यार?
जो भी है भाई कल बड़ा प्यारा लग रहा है यार, उखाड़ ले क्या इन्हें? है बे उखाड़ ले क्या इन्हें? ओए चौप भाई दूर रहे उससे, मैं कह रहा हूँ ना तुझे। अबे तू भी क्या ही अजीबो गरीब है, कितनी प्यारी लाइट है यार ये।
अरे हाँ यार कितनी प्यारी लाइट है ये।
मैं तो कहता हूँ भाई हम लोग उखाड़ के घर में लगा देते हैं, वैसे भी दिवाली आने वाली है। अबे यार तुम लोग उसके पास मत जाओ।
अरे सच में यार मेरा चेहरा देखो क्या मस्त चमक उठा है यार इस वाली लाइट की रोशनी में।
अरे ऐसी बात है तो यार मेरे
को भी जरा ये लाइट चेक तो करने दो, काफी ज्यादा प्यारी तो लग रही है यार ये वाली लाइट।
मैं कल चलना बे, उखाड़ना इसे। अबे यार तुम लोग वहां से दूर हट जाओ भाई। अबे क्या तू भी डरता रहता है। अबे ये डार्क ghost का कोई ट्रैप हो सकता है भाई, सुनो मेरी बात।
अरे क्या डार्क ghost का ट्रैप हो सकता है यार, कुछ भी तो नहीं हुआ।
अबे यार प्लीज मेरी बात सुनो, अबे हट जाओ यहाँ से।
अरे यार ये कैसा धुआं से निकल रहा है?
अबे पीछे हट जाओ, ये पीछे हट जाओ।
अरे यार ये धुआं तो बढ़ता जा रहा है।
ओए बाहर निकलो वहां से, बाहर निकलो। तेरी कहाँ गए वो लोग? हेलो ओए shinchan पिंचन चॉप, ओए कहाँ गए? हेलो एक सेकंड, इधर है क्या?
अबे क्या ड्रामा हो गया ये? फिलहाल ये धुआं तो हट गया गाइस, बट ये shinchan पिंचन और चॉप कहाँ चले गए? अबे यार मैं कह रहा था ये हो सकता है उसका कोई ट्रैप हो, ये उसका ट्रैप ही निकला भाई। ट्रैप में फंसा लिया उसने, लेकिन वो गया कहाँ? हम लोग जितने में अंदर से बाहर आए। ये क्या हो रहा है भाई, मेरे संग कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है। ये एकदम बुरी तरीके से मैं कंफ्यूज हो रखा हूँ भाई लिटरली में। सबसे पहले तो ये गाड़ी हम लोगों ने छोड़ दी ताकि चोरी हो जाए, ताकि हम लोग उस, वो जो डार्क ghost है वो दोबारा आए और उससे फेस टू फेस बात करें। ऐसा हुआ भी, चोर चोरी करने आया, वो डार्क ghost आया, उस चोर को उसने मार दिया और डार्क ghost खा गया उसे। तभी जैसे हम लोगों को पता चला भाई, हम लोग फटाफट से दौड़ के बाहर निकले और जैसे ही बाहर आए वो तो था ही नहीं यहाँ पे, और था तो सिर्फ यहाँ पर ये अजीबो गरीब सा पोर्टल। इस पोर्टल की तारीफ करते करते shinchan पिंचन और चॉप इस पोर्टल के बहुत ही ज़्यादा करीब चले और मैं मना करता रह गया भाई, लेकिन फिर भी इन लोगों ने मेरी बात नहीं सुनी। इस पोर्टल के बहुत ही ज़्यादा पास चले गए और फिर इसके अंदर ही गायब। अरे यार ये लोग कहाँ चले गए भाई? ओए हेलो, ओए shinchan पिंचन, ओए चॉप भाई हेलो। अजीबो गरीब सा पिंक कलर का धुआं सा आया था यार, क्या हो रहा है ये? एक सेकेंड let me think, रुक जाओ गाइस, कोई चीज़ लेकर आता हूँ मैं। क्या लेकर आऊँ, क्या लेकर आऊँ? हाँ मान लो ये पौधा मैं वहाँ पर पोर्टल के पास रख के हट जाता हूँ, देखते हैं क्या होता है। ये रखा ये पौधा यहाँ पर और फटाफट से अभी हट जाते हैं यहाँ से, देखते हैं अभी क्या सीन होता है। तो यहाँ पर तुम लोग देख सकते हो गाइस, जैसे वो पौधा मैंने रखा है वहाँ पर अजीब सा ये पिंक कलर का वापस से स्मोक निकलने लग गया है। स्मोक निकले जा रहा है, मुझे लग रहा है कुछ ही सेकंड में ये पौधा गायब होने वाला है। और यहाँ पर ये पौधा गायब, सीरियसली में भाई साहब। मतलब ये पोर्टल कुछ ऐसा है कि कोई भी अगर यहाँ पर कुछ सेकंड्स के लिए खड़ा होता है तो ये पोर्टल उससे अपनी तरफ ऐसे पिंक कलर का इस एक स्मोक फैला देगा और उस स्मोक से कोई बाहर नहीं निकल पाएगा और ये पोर्टल अपने अंदर उसे खींच लेगा और किसी दूसरी दुनिया में पहुंचा देगा। लेकिन ये पोर्टल क्रिएट, एक सेकेंड, ये पोर्टल उसी ने क्रिएट किया होगा ना भाई, डार्क ghost ने। लेकिन वो पोर्टल क्रिएट क्यों करके चला गया यहाँ पे, पता नहीं भाई। सबसे पहले तो गाइज मुझे इस पोर्टल को चारों तरफ से ढकना होगा ताकि कोई और इसके अंदर ना जाए, वरना भाई बहुत बड़ी गड़बड़ हो जाएगी। लॉस सैंटोस के लोग तो है ही भाई shinchan पिंचन और चॉप की तरह, कोई अजीबो गरीब चीज़ देखी वहाँ पर पहुँच के उसको बिल्कुल घूरने लग जाएंगे और वो लोग भी इस पोर्टल के अंदर चले जाएंगे। ऐसा कुछ हो उससे पहले एक काम करता हूँ मैं, फटाफट से इस पोर्टल को ढकने का जुगाड़ करता हूँ। ओ नहीं, ओ नहीं, ओ गाड़ी, ओ गाड़ी में से भी स्मोक आने लग गया। ओ एक दो सेकंड के लिए ये पोर्टल के पास क्या गाड़ी रखी है, तो गई गाड़ी मेरी भी, मेरी गाड़ी भी जा चुकी है भाई यहाँ से। ये पोर्टल बहुत खतरनाक है, यहाँ पर कोई एक दो सेकंड के लिए भी चला गया तो भाई वो स्मोक निकलने लग जाता है और बंदा निकल लेता है पोर्टल के अंदर ही। shinchan पिंचन और चॉप कहाँ गए ये कैसे पता चलेगा?
अरे यार में कैसे पता चलेगा? मुझे लगता है गाइस मुझे खुद पोर्टल के अंदर जाना पड़ेगा ये सब पता करने के लिए। चलो भाई, लेकिन अंदर जाने से पहले मुझे इस पोर्टल के चारों तरफ भाई जालियां लगानी पड़ेगी ताकि कोई और ना जाए इसके अंदर, वरना लॉस सैंटोस के जैसा कि मैंने कहा सारे लोग घुसते चले जाएंगे और गायब होते चले जाएंगे। कल इसका जुगाड़ करेंगे, या फिर रुको भाई कल मैं अपने अंदर जाने का जुगाड़ करूँगा। अभी तो फिलहाल इसके चारों तरफ मैं जालियाँ लगाने का जुगाड़ करता हूँ। मेरे पास कोई गाड़ी भी नहीं है। अरे किससे गाड़ी लूँ भाई उधार में, क्या करूँ मैं तो कंफ्यूज हो गया यार। ये डार्क ghost के बारे में कुछ क्लियरली पता भी नहीं चला, और ये पोर्टल कहाँ से आ गया ये भी कुछ क्लियरली पता नहीं चला, और ये shinchan पिंचन कहाँ चले गए ये भी कुछ क्लियरली नहीं पता चला। मेरे को तो भाई ऐसा लग रहा है ये जो डार्क ghost है ये भाई डेफिनेटली मतलब ghost तो है ही, इसके पास पोर्टल क्रिएट करने की भी पावर है, इसने ये पोर्टल क्रिएट किया होगा और ये पोर्टल मुझे लगता है बंदों को लेकर चला जाता है डार्क वर्ल्ड में, और डेफिनेटली shinchan पिंचन और चॉप को ये डार्क वर्ल्ड में लेकर चला गया ये डार्क ghost का बच्चा, ऐसा ही मेरे को लग रहा है। फिलहाल तो और कुछ भी रीज़न हो सकता है। अभी तो मैंने सोच लिया गाइस मेरे को आगे क्या करना है। देखो मैं कल सुबह जाने वाला हूँ वेपन स्टोर पे, बहुत सारे जितने खतरनाक से खतरनाक हथियार है सब लेने वाला हूँ। आरपीजी से लेकर मशीन गन से लेकर मिनी गन तक सब कुछ, लेजर वेपन से लेकर टेजर तक, स्मोक ग्रेनेड से लेकर ग्रेनेड स्टिकी बॉम्ब, सब कुछ लेकर, और एक बढ़िया सी गाड़ी बनवाऊंगा मैं साइमन से, जिसके बाहर कांटे वांटे लगे हों, जिसके पहिए जल्दी पंचर ना हो, और बुलेट प्रूफ गाड़ी हो, और साथ ही साथ ब्लास्ट प्रूफ फायर प्रूफ वो गाड़ी हो। ऐसी एक गाड़ी बनवाऊंगा मैं साइमन से, और फिर इस गाड़ी को लेकर और सारे हथियार को लेकर मैं भी चला जाऊंगा इस पोर्टल के अंदर। अब देखते हैं भाई ये पोर्टल कहाँ लेके जाता है, जहाँ भी लेकर जाएगा हम लोग वहाँ पर जाएंगे और shinchan पिंचन और चॉप को बचा कर वापस लाएंगे। Guys I have no idea आगे क्या होने वाला है, बट सबसे पहले ये सारा जो काम है गाड़ी वाला और ये वेपन वाला, ये तो मैं कल दिन में करूँगा। आज तो मैं क्या करने वाला हूँ, इसको चारों तरफ से, ओए पास नहीं जाना, आज तो क्या करने वाला हूँ, इसको चारों तरफ से मैं जालियों से कवर कर दूंगा ताकि कोई और ना जा पाए। चलो भाई आज यही काम करते हैं, जालियाँ जुगाड़ करते हैं। इधर लोगों के घर के बाहर लगी होती हैं, वही तोड़ तोड़ के लगा देता हूँ इधर ही। तो काफ़ी सारी जालियों को मैंने उखाड़ उखाड़ के भाई इसके चारों तरफ लगा दिया है, और हल्की सी डिस्टेंस मेंटेन की है क्योंकि भाई ये पोर्टल जालियों को भी अंदर ले जाएगा इसीलिए। और ये जगह मैंने खाली इसलिए छोड़ी है ताकि मैं गाड़ी लेके चला जाऊँ। लेकिन एक सेकेंड, अगर मैं कल गाड़ी लेके चला गया तो फिर इसको कवर कौन करेगा? क्या करूँ मैं, इधर एक गेट लगा देता हूँ भाई, जो गेट ओपन हो जाए, लेकिन वो गेट को फिर ये पोर्टल खींच लेगा। अ, एक काम करता हूँ, इसके बाहर एक और बड़ी बाउंड्री बना देता हूँ। यस गाइस मेरे को यही करना पड़ेगा, वो बड़ी बाउंड्री बनाने वाला काम करेंगे सुबह। फिलहाल तो थोड़ी देर में सुबह हो ही जाएगी, हो ही जाएगी क्या भाई, हो गई, सुबह के पाँच बजने वाले हैं। चलो थोड़ी और सुबह हो ही जाने देते हैं। यार shinchan पिंचन और चॉप चले गए अपने, पोर्टल के पास मैंने जाने से कितनी बार मना किया, फिर भी ये लोग चले गए भाई, सुनते ही नहीं है ये। ये चॉप ने सबसे पहले तारीफ करना शुरू किया था कि भाई पोर्टल तो बड़ा मस्त लग रहा है, इसे उखाड़ के रख लेते हैं। फिर कहने लग गए कि दिवाली आने वाली है, मस्त घर को सजाने का काम आएगा। लो भाई सबके सब निकल गए दिवाली से पहले, पता नहीं कहाँ आई। ओके चलो सुबह हो गई है, सबसे पहले वेपन स्टोर निकलते हैं। या नहीं नहीं, पहले साइमन को मैं कह के आता हूँ कि भाई मेरे लिए तू एक बढ़िया सी गाड़ी बनवाने का काम शुरू कर दे। सबसे पहले तो मेरे को टैक्सी चाहिए यार, टैक्सी मंगवाते हैं और वहाँ से टैक्सी यूज़ करके साइमन के शोरूम निकलते हैं और उससे एक बढ़िया सी गाड़ी बनवाते हैं और फिर वेपन स्टोर चलेंगे। टैक्सी वाले ने बहुत टाइम लगा दिया यार यहाँ पे पहुँचाने में। पूरा साइमन, साइमन ब्रो, साइमन भाई।
अरे फ्रैंकलिन सुबह सुबह इतनी सुबह यार।
कितनी सुबह? हाँ आठ बज रहे हैं यार। मेरे को एक बहुत ज़रूरी काम है यार तेरे से।
बोलो बोलो क्या काम है? गाड़ी चाहिए, बाइक चाहिए? वैसे बाइक तो नहीं दे सकता इस वक्त मैं, बाइक की काफ़ी शॉर्टेज चल रही है। गाड़ी बताओ कौन सी चाहिए?
यार मेरे को एक ऐसी गाड़ी चाहिए जो कि फुल्ली बुलेट प्रूफ हो, बॉम्ब प्रूफ हो, फायर प्रूफ हो, जिसके टायर एकदम बुलेट प्रूफ हो और जिस गाड़ी के अंदर बहुत सारा फ्यूल आ सके, उसका फ्यूल जल्दी ख़त्म ना हो और जिसके बाहर कांटे लगे हों, जिस गाड़ी से अगर किसी को ठोके तो वो ज़िंदा ना बचे।
अरे यार क्या अरीना वॉर में पार्टिसिपेट करने वाले हो क्या?
हाँ कुछ वैसी गाड़ी चाहिए मेरे को, बता तू दे सकता है?
यार ऐसी गाड़ी बनवाने में तो बहुत खर्चा जाएगा।
यार मैं पैसे दे दूंगा, तू बस मेरे लिए बनवा दे यार।
ठीक है लेकिन क्या करोगे क्या इसका?
वो मैं कुछ भी करूं, तू बनवा दे।
नहीं तो बताओ तो करोगे क्या?
डार्क वर्ल्ड में जाके मैं डार्क ghost से लड़ूंगा।
ये क्या है, बकवास कर रहे हो?
तू चुप बैठ जा, तू मेरे लिए गाड़ी बनवा दे फटाफट।
नहीं नहीं पहले पहले एडवांस।
पैसे लेगा तू अभी मेरे से? यार पैसे तुझे बाद में दे दूंगा डार्क वर्ल्ड से आने के बाद।
जैसी जैसी बातें बता रहे हो तुम, लगता तो नहीं है डार्क वर्ल्ड से जिंदा लौट के आओगे, इसलिए पहले पैसे मेरे दे दो यार।
मैं पैसे अभी नहीं दे रहा, तुझे मेरे लिए गाड़ी बनाना पड़ेगा, वरना उस डार्क वर्ल्ड के ghost से मैं तेरी शिकायत कर दूंगा।
ऐसे ghost पे विश्वास नहीं करता मैं।
अच्छा बेटा तेरे को रात को छोड़ दूंगा अपने घर के बाहर, तब सारा विश्वास हो जाएगा तेरे को ghost पे।
क्या हो गया तुम्हारे घर के बाहर?
बता नहीं सकता यार तू। चल ठीक है पैसे ले लियो, अब गाड़ी बनवाने का काम शुरू कर दे।
ठीक है पैसे रेडी रखो।
बहुत ही बड़ा भुक्कड़ है साइमन, तेरे को तो पैसे दूंगा नहीं मैं, इससे गाड़ी बनवा के गाइज लेके भाग लूंगा। आता रही हो मेरे घर पे, क्योंकि मैं मिलूंगा ही नहीं, क्योंकि मैं तो आज जाने वाला हूँ डार्क वर्ल्ड। अभी तो फिलहाल एक चीज़ बढ़िया है, साइमन के शोरूम के बगल में ही वेपन स्टोर है, तो यहाँ पर जितने वेपन्स की ज़रूरत है हमें सारे वेपन्स मिल जाएंगे। देख रहे हो तुम लोग, लिटरली मैं भाई बहुत सारे वेपन्स खरीद लिए हैं मैंने। एक आध आर्मर भी खरीद ले क्या? आर्मर भी खरीद ही लेते हैं यार, थोड़ा बढ़िया प्रोटेक्शन रहेगा। चलो भाई आर्मर भी हो गया, वेपन्स भी हो गए, अब मैं फुल्ली रेडी हूँ फाइट के लिए। वेपन्स देखो कितनी सारी मेरे पास ये स्नाइपर्स है, कितनी सारी राइफल हो चुकी हैं, कितनी सारी एस एम जी गन्स हो चुकी हैं, कितनी सारी पिस्टल, कितने सारे यहाँ पर ग्रेनेड, फिर कितने सारे यहाँ पर बिगर वेपन्स, इसके अलावा यहाँ पर बहुत सारी शॉर्ट गन भाई, इसके अलावा यहाँ पर मेरे पास चाकू कुल्हाड़ी सब कुछ है।
तो मेरे पास जितना वेपन का स्टॉक हो सकता था मैंने सब ले लिया है भाई, और अब मैं पूरी तरीके से रेडी हूँ फाइट के लिए। बस एक बार मुझे जाने का मौका मिले इस डार्क वर्ल्ड में, तबाही मचा दूंगा भाई, उस डार्क ghost को छोड़ूंगा नहीं मैं। वैसे तुम लोगों को क्या लगता है गाइस, इस डार्क ghost के पास क्या क्या पावर्स होंगी? अभी तक तो भाई जो पावर्स दिखी हैं वो तो किसी नॉर्मल बंदे के पास भी हो सकती है, लेकिन हाँ वो खाने वाली पावर कुछ अलग थी भाई, वो तो कोई नॉर्मल बंदा तो छोड़ो, कोई खतरनाक बंदा भी नहीं कर सकता है यार। मुक्का मार के बेहोश करना ये तो मैं भी कर दूंगा। जैसे ये मेरे पीछे बंदा है, इसके एक मुक्का, और भाई नहीं नहीं, बंदों को इतना हल्के में नहीं लेना चाहिए। जैसे कि मेरे पीछे ये बंदा था, अब इसके मैंने लात मारी और एक मुक्का मारा, दूसरा मुक्का मारा, अरे चलो भाई तीन चार मुक्कों में ये बेहोश हो गया। इसके पैसे गिर गए, मैं उठा लेता हूँ। हाँ तो ये देखो ये बेहोश हो गया है, ठीक है, इतना वो कर ले रहा है आराम से डार्क ghost, लेकिन उसके बाद वो खा जा रहा है भाई, अजीब सी आवाज़ आ रही है और गायब, सामने वाले बंदे को खा जाता है। क्या है ये, कैसा ghost है जो बंदों को खा रहा है? इसीलिए भाई खतरनाक तो है। अब पता नहीं इसके अलावा उसके पास क्या क्या पावर्स होंगी, और डार्क वर्ल्ड लिटरली में उसी का ही है या फिर वो पोर्टल किसी और तरीके से जनरेट हुआ, I have no idea. But Shinchan Pinchan को अगर बचाना है, चॉप को अगर बचाना है तो मुझे उस पोर्टल के अंदर जाना ही होगा। अब वो पोर्टल कहाँ लेके जाएगा ये तो अब उसके अंदर एंटर करने के बाद ही पता चलेगा। देखते हैं साइमन की गाड़ी का काम कहाँ तक पहुँचा। अभी तो गाड़ी का काम नहीं हुआ यार, थोड़ी देर बाद चलेंगे, थोड़ा इधर वेट करते हैं। वेपन्स मेरे रेडी हैं। अबे इनके एमओ नहीं है मेरे पास। अरे भाई इसके एमओ तो आपने दी ही नहीं। उसकी एमओस खत्म हो गई है। तो ये वेपन लेके मैं करूँगा क्या? आपने ही तो बोला जितने वेपन से दे दो। ठीक है, लेकिन इसकी एमओ नहीं है यार। अरे डर मत भाई, मेरे पास इसकी गोलियां नहीं है। चलो ले लिए तो रख ही लेते हैं, क्या पता उस वर्ल्ड में मिल जाए एमओ। भाई क्या क्या हथियार हो गए मेरे पास, इतनी देर हो गई साइमन की गाड़ी रेडी नहीं हुई क्या? ऐसे गाइस तुम लोगों ने यार अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो भाई। और INSTAGRAM और एक्स पर फॉलो नहीं किया है तो फॉलो कर लो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। बाकी जो भी हो shinchan पिंचन को हम लोग बचाएंगे ज़रूर। भाई गाड़ी इसने रेडी करवा दी, देखो यार तुमने बोला नहीं था फिर भी मैंने इसके आगे वेपन्स भी लगा दिए हैं।
थैंक यू यार साइमन भाई।
अब पैसे,
पैसे तो तू मेरे घर पे आके ले जियो।
घर पे आके मतलब क्या?
बाद में ले जियो।
अरे मैं, मैं मेरी गाड़ी तो।
तेरी गाड़ी बाद में ले जियो।
अरे यार मेरी गाड़ी।
अरे चलना चुप हो जा।
ओके गाइस तो यहाँ पर मेरे को गाड़ी मिल चुकी है बढ़िया सी। ऐसी गाड़ी तो मेरे को चाहिए थी भाई, फ्रंट से लेकर बैक तक सब कुछ स्ट्रॉन्ग है इस गाड़ी का। इसके अंदर वेपन्स भी लगा दिए। वेपन के बारे में लिटरली में मैं भूल गया था, लेकिन सही किया इसने वेपन लगा दिए। तो इस गाड़ी को अगर मैं ठोकूंगा किसी गाड़ी में तो देखना क्या होगा। ये ठोकी इस गाड़ी में, देख रहे हो वो गाड़ी लिटरली में पूरी उड़ गई भाई। हल्के में नहीं ले सकते इस गाड़ी को तुम लोग। ये देखो इस वाली गाड़ी में टक्कर, इस वाली गाड़ी में टक्कर, एसयूवी पूरी उड़ गई भाई। इस गाड़ी से कोई पंगे नहीं ले सकता है।
सीरियसली में इस गाड़ी के सामने पंगे लेने के किसी के अंदर दम नहीं है। भाई साइमन ने बिल्कुल परफेक्ट कार बनाई है और इस वाली गाड़ी और साथ में मेरे पास जो वेपन्स है उनकी हेल्प से मैं फाइट करने चला गया इस उस डार्क वर्ल्ड में, उस डार्क ghost से। देखते हैं क्या होता है वहाँ पर, बट जो भी हो तबाही मचा देंगे, तबाही ही तबाही। इसके अंदर वेपन्स भी लगे हैं तो ये अपने लिए काफ़ी अच्छा है। ऊपर की तरफ ये स्वॉर्ड है क्या? आगे पीछे हर तरफ से ये गाड़ी मजबूत है। पीछे से भी कोई टक्कर मारेगा तो कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा और आगे से टक्कर मारने का तो अंजाम तुम लोगों ने देखा ही। अभी फ़िलहाल मैं इसके चारों तरफ एक फेंस लगाता हूँ गाइस बड़ी सी, और फिर हम लोग चलेंगे डार्क वर्ल्ड में। मैं एक काम करता हूँ, रात को जाऊँगा डार्क वर्ल्ड में। यस, तो मैंने गाइस इतनी मोटी मोटी चौड़ी चौड़ी फेंस लगाई है, बट मैं लॉस सैंटोस के लोगों को जानता हूँ गाइस, रोड ब्लॉक हो गए इस फेंस की वजह से, इसलिए कल परसों ये लोग ये फेंस तोड़ डालेंगे। कल परसों तो छोड़ो, रात रात में ही तोड़ डालेंगे यार। मुझे लगता है बहुत लोग आने वाले हैं इस पोर्टल के जाल में, बहुत लोग फंसने वाले हैं। बट जो भी हो, अभी तो फ़िलहाल मेरा मेन फोकस रहने वाला है shinchan, पिंचन और चॉप को बचाना। तो जितनी फेंसिंग मेरे से हो सकती थी मैंने उतनी कर दिया गाइस। बारी है अभी लास्ट फेंस लगाने की, जो कि मेरे पीछे लगेगी। तो इसी के साथ लास्ट फेंस भी लग चुकी है। लेट्स गो, पोर्टल में जाने के लिए मैं रेडी हूँ। और यहाँ पर मेरी गाड़ी के अंदर से भी ये पिंक कलर का स्मोक निकलने लग चुका है। गाड़ी के अंदर रेडी हूँ, वेपन सारे रेडी हैं, कम ऑन लेट्स गो। मैं जा रहा हूँ गाइस पोर्टल के अंदर, बाय। तो फिलहाल तो गाइस तुम लोगों को आज की ये वाली वीडियो बढ़िया लगी तो वीडियो को जाकर लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। देखना बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है कि आखिरकार Franklin, shinchan, पिंचन और चॉप को कैसे ढूंढेगा डार्क वर्ल्ड में, और ये डार्क वर्ल्ड कैसा है। बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला है नेक्स्ट एपिसोड में। नेक्स्ट पार्ट के लिए कमेंट में जाकर नेक्स्ट पार्ट लिख देना, जल्दी आ जाएगा। वैसे लास्ट पार्ट नहीं देखा है तो यहाँ पर क्लिक करके देख सकते हो तुम लोग, जाओ देखो लास्ट पार्ट। मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।